Exercise 5.2 का सिक्स्थ क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन पिछले वीडियो में कंप्लीट हो गया है। सिक्स्थ क्वेश्चन देखते हैं। ये दिया है, in the given figure below decide whether L is parallel to M। यहाँ पर तीन चार फिगर दिया हुआ है, अलग अलग डायग्राम है और इसमें कुछ कुछ वैल्यूज़ दिए हुए हैं। उनको टेस्ट करके हमको ये बताना है कि जो लाइन L और M है वो पैरेलल है कि नहीं है। तो यहाँ पर भी जो पैरेलल लाइन का प्रॉपर्टीज़ है उसको ध्यान में रखते हुए हमको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। ठीक है, चलिए इसको देखते हैं वाइट बोर्ड में किस तरीके से सॉल्व होगा। ये सिक्स्थ क्वेश्चन का ये वाला पहला डायग्राम है और ये दूसरा डायग्राम है। पहले ये दो हो जाए फिर उसके बाद आगे का डायग्राम और देखेंगे। तो इसमें आप देखेंगे पहला डायग्राम जो है, यहाँ पर क्या करना है हमको। अभी तक ये हो रहा था कि हमको ये बता दे रहा था क्वेश्चन में कि दो लाइन पैरेलल है और उनके वैल्यूज़ को हमको फाइंड करना था। यहाँ अगर डायग्राम में देखो तो ये L है, ये M है, ये N है। ठीक है, ये तीन लाइन दिए हुए हैं और अंदर में दो एंगल का मेजरमेंट दिया हुआ है और हमको क्वेश्चन में पूछ रहा है कि ये जो लाइन L और M है ये पैरेलल है कि नहीं है। तो यहाँ पर भी हमको पैरेलल लाइन का जो प्रॉपर्टीज़ है वो अगर फॉलो हो जाएगा यहाँ पर तो ये लाइन पैरेलल हो जाएंगे। अगर आप वो वीडियो अभी तक नहीं देखे हो जिसमें हम बेसिक पॉइंट्स डिस्कस किए थे तो आप पहले उस वीडियो को देख लो, तो ये आपके लिए ईजी हो जाएगा। वो वीडियो जो है आपको एक्सरसाइज 5.2 का पहले वीडियो में आपको मिल जाएगा उसका डिटेल, वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा उसका। तो इसको देखते हैं। यहाँ पर देखो, या नाम तो दिया नहीं है, ये L line है, L है, M है, N है, इसको नाम दे देते हैं। ये होगा अपना सपोज एंगल 1, ठीक है, ये एंगल 1 होगा, इसको दे देते हैं एंगल 2। तो अब देखते हैं L और M दो लाइन है और N जो है इसका ट्रांसवर्सल है। ठीक है, यहाँ लिखेंगे line L is transversal for line L and M। ठीक है, ये जो लाइन N है ये लाइन L और M के लिए ट्रांसवर्सल है और जो एंगल 1 और एंगल 2 है ये इंटीरियर एंगल होगा। Interior angle on the same side of transversal, दोनों ही एक ही साइड में है, राइट साइड में है ट्रांसवर्सल के। तो यहाँ लिख सकते हो and angle 1 and angle 2 are interior angle on the same side of transversal।
अब ये क्या होगा, अब यहाँ पर एंगल 1 और एंगल 2 को हम ऐड करेंगे। Now adding angle 1 and angle 2, तो एंगल 1 का जो मेजरमेंट है वो 44 डिग्री है, ये होगा 44 डिग्री प्लस एंगल 2 का मेजरमेंट दिया है 126 डिग्री। अगर इन दोनों को ऐड करते हैं तो ये होगा 44 और 126, 6 प्लस 4 हो गया 10, ठीक है, 2 प्लस 4 6 प्लस 1 7 और ये 1, इनका जो एडिशन आ गया है वो आ गया 170 डिग्री। अब जो पैरेलल लाइन का एक प्रॉपर्टी होता है कि interior angle on the same side of transversal are supplementary, तो इसका मतलब अगर L और M parallel होते तो इन दोनों का जो सम होता वो 180 डिग्री आना चाहिए था, लेकिन हमारा सम आया है 170 डिग्री। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये लाइन L और M parallel नहीं है। तो यहाँ लिख सकते हो आप since angle 1 plus angle 2 is not equal to 180 degree, therefore L is not parallel to M। ठीक है, यहाँ पर लाइन L जो है M के पैरेलल नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये जो इंटीरियर एंगल्स है सेम साइड ऑफ ट्रांसवर्सल, इनका एडिशन जो है 170 डिग्री आ रहा है। अगर ये 180 डिग्री आता तो हम बोल सकते कि L और M जो है आपस में पैरेलल है। अब इसका सेकंड प्रॉब्लम देखते हैं। इसी तरीके से सेकंड प्रॉब्लम भी सॉल्व होगा। यहाँ पर अगर आप देखो तो यहाँ पर भी दो लाइन दिए हुए हैं, इनका नाम, ये लाइन L है, ये लाइन M है और ये जो लाइन दिया हुआ है ये लाइन है N। अब यहाँ पर इसका मेजरमेंट 75 डिग्री दिया हुआ है, इसका भी मेजरमेंट 75 डिग्री दिया हुआ है। हम अज्यूम कर लेते हैं ये एंगल 1 है और ये एंगल 2 है। और अब देखोगे तो ये अगर 75 डिग्री का एंगल है तो ये जो एंगल होगा ये भी 75 डिग्री का होगा, क्योंकि ये दोनों वर्टिकली अपोजिट एंगल है। तो यहाँ लिख लो, ये नाम दे देते हैं इसको एंगल 3। तो हम यहाँ लिख सकते हैं angle 1 is equals to angle 3, bracket में आप लिख सकते हो वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स। ठीक है, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल हमेशा इक्वल होते हैं, इसलिए एंगल 1 जो है एंगल 3 के इक्वल हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देखो कि लाइन L और लाइन M को ये लाइन N जो है वो दो जगह इंटरसेक्ट कर रहा है, तो इसका मतलब N जो है L और M के लिए ट्रांसवर्सल है। तो यहाँ बोल सकते हैं line N is transversal to line L and M, और जो एंगल 3 है और एंगल 2 है ये दोनों ट्रांसवर्सल के एक ही साइड पे है। ये जो N है ये ट्रांसवर्सल है और ये दोनों एंगल ट्रांसवर्सल के एक ही साइड में है। तो यहाँ लिख सकते हो कंटिन्यूएशन में and angle 2 and angle 3 are on the same side of transversal. ठीक इसी तरह ये क्वेश्चन जिस तरह से बना था उसी तरीके से इसको भी सॉल्व कर रहे हैं। एंगल 3 और एंगल 2 ट्रांसवर्सल के एक ही साइड में है। तो अब क्या है, हमारा जो प्रॉपर्टी बोलता है कि अगर दो लाइन पैरेलल है तो ट्रांसवर्सल के सेम साइड के जो इंटीरियर एंगल्स होंगे वो उनका जो सम होगा 180 डिग्री होगा, यानी कि वो सप्लीमेंट्री होंगे। तो यहाँ पर करेंगे, फिर उसके बाद now angle 2 plus angle 3 को ऐड करके देखते हैं। एंगल 2 का मेजरमेंट 75 डिग्री है प्लस एंगल 3 का मेजरमेंट भी 75 डिग्री है। दोनों को अगर ऐड करते हैं तो यह आएगा 150 डिग्री। तो अगर ये दोनों लाइन L और M आपस में पैरेलल होते तो इनका सम आना चाहिए था 180 डिग्री, लेकिन ये 150 डिग्री आ रहा है। तो आप बोल सकते हो since angle 2 plus angle 3 is not equal to 180 degree, therefore L is not parallel to M। Sixth का जो थर्ड क्वेश्चन है उसका डायग्राम में आप देखो, यहाँ पर भी एक लाइन L है, एक लाइन M है और ये जो N है इन दोनों को इंटरसेक्ट कर रहा है। इसका मतलब ये जो N line है वो L और M के लिए ट्रांसवर्सल है। यहाँ पर भी एंगल का अगर नाम अपन दे देते हैं, सपोज ये नाम हो गया इसका एंगल 1 है और ये एंगल 2 है, ठीक है। तो अब देखते हैं, यहाँ पहले लिख लेते हैं लाइन L और M जो है उनका ट्रांसवर्सल N है। यहाँ पर लिखेंगे line N is transversal to line L and M, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 123 डिग्री दिया हुआ ये, और ये दिया हुआ है 57 डिग्री। तो अगर ये एंगल 57 डिग्री है तो ये जो एंगल होगा, ठीक है, इसको नाम दे देते हैं एंगल 3, ये भी होगा 57 डिग्री। क्यों? क्योंकि ये दोनों वर्टिकली अपोजिट एंगल हैं। यहाँ पर आप लिख सकते हो angle 2 is equal to angle 3, bracket में आप लिख सकते हो वर्टिकली opposite angle, ठीक है, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल हमेशा इक्वल होते हैं। तो एंगल 2 और एंगल 3 जब इक्वल हैं तो एंगल 3 का जो मेजरमेंट है ये हो जाएगा 57 डिग्री, क्योंकि एंगल 2 का मेजरमेंट भी 57 डिग्री है। अब आप देखो एंगल 1 और एंगल 3 ये दोनों ट्रांसवर्सल के सेम साइड में है और दो लाइन के बीच में है, यानी कि ये इंटीरियर एंगल्स हैं। तो इसको बोल सकते हो since angle 2 and angle 1 and angle 3, angle 1 and angle 3 are on the same side of transversal, ठीक है। देयरफॉर इनका एडिशन निकालते थे, angle 1 plus angle 3 is equal to angle 1 का मेजरमेंट है 123 डिग्री प्लस एंगल 3 का मेजरमेंट हम निकालें 57 डिग्री। अब अगर इन दोनों को ऐड करेंगे 127 प्लस 123 प्लस 57, ये हो गया 3 प्लस 7 10, 5 प्लस 2 8, 7 प्लस 1 8 और ये हो गया 1। तो इनका मेजरमेंट का सम होता है 180 डिग्री। तो जो पैरेलल लाइन है उनका एक प्रॉपर्टी यही है कि जो ट्रांसवर्सल के सेम साइड में जो इंटीरियर एंगल्स होते हैं वो सप्लीमेंट्री होते हैं। तो आप बोल सकते हो yes, therefore L is parallel to M। Fourth question जो दिया हुआ है ये इसका फोर्थ का डायग्राम है। अब यहाँ आप देखो ये लाइन L है, ये लाइन M है और ये जो N है इन दोनों लाइन को इंटरसेक्ट कर रहा है। इसका मतलब N जो है लाइन L और लाइन M के लिए ट्रांसवर्सल है। और यहाँ पर एक मेजरमेंट दिया हुआ है 72 डिग्री, यहाँ एक मेजरमेंट दिया हुआ है 98 डिग्री। इसको नाम दे देते हैं, सपोज ये एंगल 1 है, ये एंगल 2 है। अब आप देखो अगर ये एंगल 98 डिग्री है, ठीक है, तो इसका जो वर्टिकली ऑपोजिट एंगल ये भी 98 डिग्री होगा। ये थोड़ा सा लॉन्ग वे हो जाएगा, इधर आ जाते हैं। अगर ये 72 डिग्री है तो ये इसका वर्टिकली ऑपोजिट एंगल होगा, 2 का वर्टिकली ऑपोजिट एंगल, इसको नाम दे देते हैं 3। तो यहाँ लिखोगे angle 2 is equal to angle 3, bracket में लिख सकते हो वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स। दोनों वर्टिकली ऑपोजिट एंगल हमेशा इक्वल होते हैं, तो एंगल 2 और एंगल 3 दोनों इक्वल होंगे। यहाँ पर लिखो देयरफॉर एंगल 3 का जो मेजरमेंट होगा वो होगा 72 डिग्री, क्योंकि एंगल 2 और एंगल 3 इक्वल है और एंगल 2 का मेजरमेंट जो है वो 72 डिग्री है। अब N जो है L और M का ट्रांसवर्सल है, यहाँ लिखेंगे line L is transversal to line Line N is transversal to line L and M, और एंगल 1 और एंगल 3 जो है ये इंटीरियर एंगल्स हैं on the same side of transversal, and angle 1 and angle 2 are, sorry angle 3, angle 1 and angle 3 are interior angles on the same side of transversal। ठीक है, अब दोनों एंगल को ऐड करेंगे, किसको, एंगल 1 और एंगल 3 को। Now adding angle 1 and angle 3, यहाँ पर कर लेते हैं। एंगल 1 का मेजरमेंट 98 डिग्री है, प्लस एंगल 3 का जो मेजरमेंट अभी निकाले वो 72 डिग्री है। अगर इनको ऐड करते हैं 98 प्लस 72, ये होगा 8 प्लस 2 10, 9 प्लस 1 10 प्लस 7 17, ये हो गया 170 डिग्री। तो अगर L और M parallel होते तो इनका जो interior angle on the same side of transversal होता उनका एडिशन 180 डिग्री आता। इसका मतलब ये है कि लाइन L और M parallel नहीं है। यहाँ लिख सकते हो since angle 1 plus angle 3 is not equal to 180 degree, therefore line L and M are not parallel। ठीक है, तो यहाँ एक्सरसाइज 5.2 आज अपना कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट वीडियो से एक्सरसाइज 5.3 हम लोग स्टार्ट करेंगे।